नमस्कार दोस्तों सक्सेविष्टा क्लासिस पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो के अंदर हम उत्तर प्रदेश का संपूर मैप श्टड़ी करने बाले हैं ये पार्ट 2 है इससे पहले हम पार्ट 1 कबर कर चुके हैं आपने नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्ट्टर बॉक्स में दिया गया लिंक है आप वहाँ जाकर उसको देख सकते हैं तो आएए दोस्तों सुरुगात करते हैं उत्तर प्रदेश इस्पेसल जीके की आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नेपाल से उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से जिले नेपाल से सीमा साजा करते हैं और उत्तर प्रदेश की जन संक्या से सम्मंदित आंकड़े देखने वाले हैं और उत्तर प्रदेश की भोगोलिक इस्तिती से आज हम देखेंगे और पच्छी विहार उत्तर प्रदेश में, कई बार आपके एक्जाम में लगातार पूछे गए हैं, वन्ने जीव विहार भी देखेंगे, और बहुत देशी ये नदी घाटी, परियोजनाई देखेंगे, और वांध भी देखेंगे, और बहुत सारी अनुसन धान कैंडर रि उत्तर प्रदेश का अच्छांसी अविस्तार कितना है तो उत्तर प्रदेश जो है 23 डिगरी 52 मिनट उत्तरी अच्छांस से लेकर 31 डिगरी 28 मिनट उत्तरी अच्छांस तक इसका अच्छांसी अविस्तार है वहीं देशांसी अविस्तार की बात करें तो 77 डिगरी 30 मिनट से ल उत्तर प्रदेश के कौन से जिले नेपाल से सीमा साजा करते हैं। अब आईए दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश में कितने सोध संस्थान हैं। और तीसरा है केंद्रिय औसधी अनुसंधान संस्थान कई बार पूचा गया है। अगला है भारतिय गन्ना अनुसंधान संस्थान ये भी लखनों के अंदर है। पोश्ण बागवानी संस्थान ये भी लखनों के अंदर है केंद्रिय औपोश्ण बागवानी संस्थान। इसके बाद नेक्स्ट है नियाईग प्रिसिच्छड एबं अनुसंधान संस्थान ये भी लखनों के अंदर है। तो दोस्तों जितने लखनों के अंदर रिसर सेंटर हमने वो एक ही जगर लिख दिये हैं। अगला है नेशनल ब्यूरो ऑफिस जेनेटिक रिसोर्सिज ये भी लखनों के अंदर है और कई बार आपसे पूंचा गया है। नेशनल ब्यूरो ऑफिस जेनेटिक रिसोर्सिज फिर इसके बाद है बीरवल साहनी इस्टिटूट ऑफ पहलियो साइंसेज जो बनस्मति विज्ञान का ये इस्टिटूट है ये भी लखनों के अंदर है बीरवल साहनी। अब आईए देखते हैं और अनुसंदान संस्तान अगला है राष्टिय सरकरा अनुसंदान संस्तान जो है ये कानपूर के अंदर है कानपूर इसके बाद है भारतिय दलहन अनुसंदान संस्तान ये भी कानपूर के अंदर है भारतिय दलहन अनुसंदान संस्तान भारतिय प भारती ये पसुची किसा अनुसंधान और केंद्री ये पच्छी अनुसंधान संश्थान ये भी इजद नगर बरीली के ही अंदर है इजद नगर बरीली के अंदर है तो ये दोनों पसुची किसा अनुसंधान और पच्छी अनुसंधान संश्थान जो हैं दोनों इजद अगला है केंद्री या बकरी अनुसंधान संस्थान जो है मतुरा में है मतुरा में है बकरी अनुसंधान संस्थान अगला है Central Pulp and Paper Research Institute most important कई बार पूचा गया है Central Pulp and Paper Research Institute है सहारनपूर जो उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है सहारनपूर यहां पर है Central Pulp and Paper Research Institute अगला है भारतिय कालीन प्रोधोगी की संस्थान दोस्तों कई बार पूछा गया है most important है भारतिय कालीन प्रोधोगी की संस्थान ये भधोई जो की बाराणसी के पास में है भधोई में है भारतिय कालीन प्रोधोगी की संस्थान तो इतने संस्थान जो है आपसे उत्तर प्र अनुसंदान संस्तान लखनू, केंद्रिय उसदी अनुसंदान संस्तान ये भी लखनू में है और भारतिय गन्ना अनुसंदान संस्तान लखनू के अंदर है और केंद्रिय उपोष्ल बागवानी संस्तान लखनू के अंदर है नियाई प्रिसिचड अबम अनुसंदान संस्ता ये भी लखनों में है और National Bureau of His Genetic Resources लखनों के अंदर है और बीरवल सानी Institute of Paleo Sciences ये भी लखनों के अंदर है अगला है राश्टी ये सरकरा अनुसंधान कानपूर के अंदर है भारती ये दलहन अनुसंधान कानपूर के अंदर है दोनों बहुत important है most important और भारती ये पसची किस् परेली में है और केंद्रिय पक्षी अनुसंधान ये भी दोनों most important है कई बार एक्जाम में पूचे गए इंडियन इस्टिटीट ऑफ वेजिटेबल रिसर्च बानानसी में most important है और केंद्रिय बगरी अनुसंधान संस्थान मतुरा में Central Pulp and Paper Research Institute सहरनपूर में है भारती ये कालीन प्राउदोगी की संस्थान भदोई में है कई बार ये पूचा गया है तो दोस्तों हमने यहाँ पर वही लिये हैं जो आपके एंचाम में लगातार रिपीट होते रहे हैं अब आईए देखते हैं अगला अगला टॉपिक है जन संक्या के आंकड़े उत्तर प्रिदि आखड़े जो हैं उनको देखते हैं सकल जन संक्या टोटल जन संक्या जो है 19 करोण 98,12,341 टोटल जन संक्या थी उत्तर प्रिदेश की और ये बिलकुल एक्जेक्ट डेटा आपके यूपी के कई अग्जाम में दिया गया था तो याद रखिए 19 करोण 98,12,341,2011 के डेटा जन संक्या थी जो है भारत की जो कुल जन संक्या है उसका 16,5% जन संक्या उत्तर प्रिदेश में निवास करती है कई बार पूचा गया है most important है अगला है महलाएं जो हैं उत्तर प्रिदेश में 9 करोण 53,31,831 महलाओं की संक्या है और पुरुसों की संक्या है 10 करोण 44,8,510 दोस्तों उत्तर प्रिदेश में जो लिंगा अनुपात है लिंग अनुपात इस्तरी और पूरुस का 912 प्रतियेक 1000 पूरुसों पर 912 इस्तरिया है जन संक्या घनत उत्तर प्रिदेश का जो है 839 प्रतिवर्ग किलो मीटर है और ये कई बार आप से एक्जाम में पूचा ग और कई बार ये एक्जाम में पूचा है उत्तर प्रिदेश में जो जन संक्या जस्किय ब्रतिदर है 20.2 प्रतिसत है अगला है सहरी जन संक्या जो है 22.3 प्रतिसत है उत्तर प्रिदेश में जो सहर में रहने वाली जन संक्या है वो 22.3 प्रतिसत जन संक्या है वो गाउं में रहने वाली जनसंक्या का प्रतिसद 77.7 प्रतिसद जनसंक्या जो है गाउं में निवास करती है तेंदूलकर समिती जो गरीवी को मापन करती है उस समिती के अनुसार गरीवी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली जो जन्जंक्या है उत्तर प्रदेश में वो 29.43 प्रतिसत है ये कई बार पूचा गया है तेंदूलकर समीत के अनुसार यूपी में जो गरीवी रेका से नीचे जीवनियापन करने वाली जन्जंक्या का प्रतिसत है 29.43 प्रतिसत है अब आईए दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश में जो लिटरेसी रेट है साच्छरता दर है उत्तर प्रदेश की सरसट दसम्लव 7 प्रतिसत 67.7 परसेंट है वहीं पुरुस्व की साच्छरता दर जो है 77.3 प्रतिसत है और इस्त्रियों की साच्छरता दर जो है 57.2 प्रत नगरिय और ग्रामीड में विवाजित किया है जो नगरिय साचरतादर है वो 75.1 प्रतिसत है उसमें पूरुसों की साचरतादर जो नगरों में है 80.4 प्रतिसत वहीं इस्त्रियों की साचरता जो है 79.2 प्रतिसत है वहीं ग्रामीड साचरतादर जो है 65.5 प्रतिसत जो है ग्रा में है वो 53.7 यह बहुत most important आंकड़े हैं आपके आगामी उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल एक्जाम के लिए अब आईए दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश के पक्षी वन्नी जी बिहार देखते हैं यह काफी important है आपसे एक्जाम में पूछे जाते हैं सबसे पहले देखते हैं सहीद चंदर सेकर आजाद पक्षी वन्नी जी बिहार नवाब गंज पक्षी बिहार के नाम से भी इसको जाना जाता है 1984 इसमी में इस्थापित हुआ था और उन्नाओ उन्नाओ डिश्टिक जो है वहाँ पर है ये नवावगंज पक्षी बिहार या सही चंदर सेका राजाद पक्षी बिहार और इसका छेत्रपल सबाद 2 वर्ग किलोमीटर है वही आप देखेंगे समस्पूर पक्षी बिहार जो है 1987 में इस्थापित किया जाता है और रायवरीनी डिश्टिक में ये है 7.99 वर्ग किलोमीटर इसका छेत्रपल है वही देखेंगे लाख बहुसी पक्षी बिहार काफी इंपोर्डेंट है लाख बहुसी कल्नोज में है ये 1988 में इस्थापित होता है और 80.24 इसका छेत्रपल है आप देखेंगे ओकला पक्षी बिहार जो है गौतम बुद्ध नगर 1990 में इस्थापित होता है ये गौतम बुद्ध नगर में है और 4 वर्ग किलोमीटर इसका छेत्रपल है बखीरा पक्षी बिहार जो है ये संत कभीर अच्छी सुरहा ताल के नाम से भी जानते हैं पक्षी वन्नी जी विहार वलिया में है और ये सुरहताल के नाम से एक्जाम में पूचा जाता है सूर सरोबर पक्षी बन्नी जीव बिहार जो है ये आगरा इटावा में इस्थापित है वही आप देखेंगे पारवती अरगा पक्षी बन्नी जीव बिहार जो है ये गोंडा जिले में है पटना पक्षी बिहार बलिया में है सूर सरोबर जो है वो आगरा एटावा में है पारवती अरगा पक्षी बनी जी बिहार गोंडा में है विजैस आगर पक्षी बनी जी बिहार महोवा में है और पटना पक्षी बनी जी बिहार एटा जिले में है और दोस्तों सबसे बड़ा बननी जीव बिहार जो है आपको बता है लाख बहुसी पक्षी बननी जीव बिहार ये 80.2 बर्ग किलो मीटर में फैला हुआ है और ये कन्नोज में है सबसे बड़ा लाख बहुसी पक्षी बननी जीव बिहार अब आईए दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रदेश के बन्नी जी बिहारों को देखते हैं आईए दोस्तों देखते हैं चंद्रप्रबा बन्नी जी बिहार जो है यह चंदौली में है किसनपुर बन्नी जी बिहार लखीनपुर खीरी में है कतरनिया घाड वन्नी जी बिहार most important कई बार पूचा गया ये बहराईच में है और रानिपुर वन्नी जी बिहार जो है चित्र कूट में है महावीर स्वामी वन्नी जी बिहार ललितपुर में है most important कई बार पूचा गया है राश्ट्रिय चंबल वन्नी जी बिहार जो है आगरा इवा मिटाबा में है, कैमूर वन्नी जी बिहार जो है मिर्जापुर इवाम सोनभद्र में है, हस्तिनापुर वन्नी जी बिहार मेरट हापड और बिजनौर अम्रोहा में है, वहीं आप देखेंगे सोहागी बरवा, सोहा अब आईए दोस्तों देखते हैं उत्तर प्रिदेश की जल विद्दूत परियोजना ही देखते हैं सबसे पहले देखिए खारा जल विद्दूत परियोजना असन नदी पर है सहरनपुर में खारा दोस्तों माता टीला जल विद्दूत परियोजना जो है बेतवा नदी पर ललिदपुर में है वहीं आप देखेंगे निर्गजनी चित्रोरा जिसे उ गंगा नदीर के किनाड़े मुझफवर नगर में ये जल विद्धूत परियोजना है सलवा या भोला उपरी गंगा नहर में ये भी है गंगा नदीर पर मेरट में ये है ओबरा ओबरा जो है जल विद्धूत परियोजना रिहंद नदीर पर है सोन भद्र में वहीं आप देख वेलका, वावेल, पूर्वी यमुना नहर जो है, यह यमुना में नदी पर सहारनपुर जेले में इस्तित है, वहीं आप देखेंगे सीतला, सीतला जो जल्विद्धुत परियोजना है, यह बेतवा नदी पर जासी में इस्तित है, तो आएए एक बार और देखते हैं, खारा जो है, असन नदी पर है, सहारनपुर, माता टीला भेतवा नदी पर ललेदपुर में है, निर्गजनी और चित्रोरा जो है, गंगा नदी मुझफपर नगर में है, सल्वा और भोला उपरी गंगा नहर में है, गंगा मेरट में है यह, ओबरा जो है, रियंद नदी पर सोन और सीतला जो है बेतवा नदी पर जासी में है अब आईए दोस्तों एक बेसिक पॉंट जो रह गई थी बुबत आते उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा डिस्टिक जो है हापुड डिस्टिक है और सबसे बड़ा डिस्टिक जो है लकीमपूर खेरी है तो दोस्तों ये था उत्तर प्रदेश Special GK का Part 2 और दोस्तों आने वाली वीडियो के अंदर उत्तर प्रदेश की मिटियां उत्तर प्रदेश का जो प्राई दीप ये भाग है उत्तर प्रदेश की नदियां है उत्तर प्रदेश की जलवायू है इससे संबंदित तमाम वीडियो हम आपके सामने UP Special GK की लेकर आते रहेंगे और दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल के लिए हमारी Mathematics की भी Classes लगातार जो Practice Aid हम आपको दे रहे हैं सौट ट्रिक और Concept के साथ वो भी चल रही है हमारा मेन उद्देश से है 90% syllabus आपका जो 90% questions हैं सक्से विष्टा Classes की Class से आपको मिलने वाले हैं तो दोस्तों इसी प्रकार लगातार सक्से विष्टा Classes की Classes को अटेंड करते रहे हैं और वीडियो को जादा से जादा like and share करते रहे हैं धन्यवाद